नमस्कार दोस्तों एक बार फिर सुवागत है आपका आपके अपने चलेंग नहीं होगे तो आज हम बात करने वाले हैं अभी क्या बिहार में एक नई बढ़ती आई है बिहार आमीन डिक्वार्मेंट 2020 का जो आपका नोटिफिकेसन है वो जारी हो जुगा है तो इस वीडियो के मादम से हम बात करेंगे कि बिहार आमीन जो आमीन में जो बरती निकली है उसका एक्जामपेटर क्या है बिहार आमीन का सलेबस क्या है बिहार आमीन की सेलरी क्या है इसके लिए आपके पास क्या क्या योगता होने चाहिए इसमें टोटल वेकेंसी कितनी है और भी बहुत परतियों की परिक्षा बोर्ड बी सी ए ने आमीन के पत्पर बर्ति के लिए क्या दिशुचना जारी की है इस दिशुचना के नुसार बिहार में आमीन के 40 पतों पर बर्ति के लिए आविदना मंत्रित किये हैं योग्यम विद्वार्ती स्तंबर से 31 अदिकारी परिक्षाटि माद्यम से बिहार आमीन बर्ति दोजब बिस के लिए क्या आविदन कर सकते हैं इस वीडियो के माद्यम से हम बात करेंगे बिहार आमीन वेकेंसी पातरतामान दंड की चैन पर किरिया और सेलेक्शन प्रोसेस ए खरेंटरनल की 15 पोस्ट है ये डवलोस की चार है बीसी की पाँच है ये बीसी की साथ है बीसी फेमिल की एक है एस सी की साथ है आमीन की वो उसका नोटिक्वेशन जारी होने वाला है तो इसमें भी क्या है? पोस्टें हो रहाएगी तो आपका सेम प्रोसेस रहेगा सभी गार अब बात करते हैं इसमें सेक्षिन के उग्यता कि यान बिहार आमिन के लिए आपके पास अब बात करते हैं अब बात करते हैं एपोड़ेट के बारे में अगर बात करें तो नोटिवकेशन डेट थी वो आपके क्या थी notification आपका आया था 21 सितंबर को आपके form भणने शुरू हो रहे हैं 30 सितंबर से कब से 30 सितंबर से last date आपकी 31 October है 31 October आपकी last date है और last date to download चलान की है वो 39 October है तो 30 सितंबर से आपके क्या है form भणने शुरू हो गए है 31 October तक क्या form भण सकते हो अब बात करते हैं अप्लिकेशन फीच के बारे में तो अप्लिकेशन फीच के बारे में अगर बात करें तो जनर्रल, OBC और EWS की 700 रुपए है H T, H C, P, H और फीमिल की 10 रुपए आपकी फीच होगी अब बात करते हैं इसका सेलेक्शन प्रोसेस क्या होगा अगर बात करें एक्जाम पेटरन के बारे में तो इसमें बार टेक में जनर्रल सड़ी, करेंट अफेर, जनर्रल साइंस और जनर्रल हिंदी चार सब्जेक्ट होगे इसमें इसके 50 क्यूसर होगे, 50 नमर के होगे और टोटल टाइम आपका दोनों पेपर का दो गंटे, 15 मिनट आपको गया टाइम दिया जाएगा फिर आपका पार्ट नमर दो होगा अब बात करते हैं कि परसन है वो इंटरमेडियेट पर आधायरत होगा यानि आपका लेवल होगा वो दस यूँ बेस पर होगा, परते एक परसन एक अंका होगा परसन है वो दवी बास्य होगे, इंगलिस इंदी दोनों में होगे पूछे जाने वाले कुल 70 परसन होगे अब दो गंटे, 15 मिनट की होगी अब ये नेगटिव मार्किंगे इसमें कोई बात कही नहीं गई है अब बात करते हैं इसमें इसमें बारे में तो बिहार आमी जन्रल नोलेज लेबस आपका क्या क्या पूछा जाएगा इसमें सबसे पहले इंडिया ने पूब्लिक से बारत और व्यार के इतियास संसकर्ती बारत का संसकर्थी बारत का योगदान बीर से समन्दित बारत के प्राकर्तिक संसाथन अब बात करते हैं आपका इंडियन Constitution and Political System of India इससे समंदित आपके क्यों सुन होगे बारत की सविधान और राजनितिक परणाली बारत की उतुपति और विकाज इसके बाद सविधान और राजनितिक परणाली पंचायती राज और समुदाई विकाज ये आपके क्या है Constitution से पूछ से जाएंगे अब बात करते हैं Current Affair यानि बिहार आमिन Current Affair से लेपस 2020 में क्या क्या पूछा जाएगा अंतराष्टी और राष्टी आयोजन राष्टी और अंतराष्टी पुरुष्कार खेल और खेल वेक्तिताव विगानिक विकास और Current Affair से जुड़े अन्यवी से यानि डेली Current Affair आपका लगवगर लाष्ट के तीन महिने का आपको डेली Current Affair है वो याद होना चाहिए अब बात करते हैं बिहार आमिन जनलल साइंस का आपका क्या क्या पूछा जाएगा तो जनलल साइंस में सबसे पहले बात करते हैं Physics की तो प्रकास से जो आपका Topic प्रावरतन का अंपरियोग उत्थान ऊत्तल अउत्तनले इस और बरपन के ओप्योग पूछा जाएगा आपसे बल के प्रकार गती के नियम के अनुप्रयोग फिर कार्य उर्जा सकती से पूछा जाएगा आपका उर्जा के प्रकार उर्जा कर पांतरन दावनी से पूछा जाएगा दावनी और इसके गुण इसके बाद अगर बात करें तो चेमेस्ट्री, चेमेस्ट्री से क्यागा पूछा जाएगा, अमल चार और लवन, कार्बन और उरुसका और योगिक, परमानू और अनू, परमानू की सरंचना, फिर बायलोजी, बायलोजी से पूछा जाएगा, नियंतरन और समन्युए, अब बात करते हैं, जनरल मेथमेटिक से लेबस, तो मेथमेटिक में आपसे क्या पूछा जाएगा, नंबर सिस्टम, टाइम और बरक, मेंचोनेशन, रेशन परपोर्शन, जियोमेटरी, एवरेज, प्रोफिट लोस और डिसकाउंट, परसेंटेज, टाइम और पेपर होने के बाद, तो आपका क्या है, सेलरी क्या होगा, तो सेलरी के बारे में अगर बात करें, तो आपका पेलेवल है, वो आपका स्टार्ट होगा, 2700 से 3900 रुपे तक आपकी यह सेलरी होगी, पेलेवल आपका थ्रीश में लेगेगा, तो आपकी यह होगी बिहार आम पर नहीं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लिए साथ में आपको एक इधर बेल आइकन दीकिए उसको आपको फ्रेस करना ताकि जब भी कोने आउडिट आजाए आपके पास उसका नोटिफिकेशन आजाए और आप जल्द से जल्द दीकिया है उस